Hello and welcome everyone. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे molecular basis of host pathogen interaction. देखो, होस्ट पैथोजन इंटरेक्शन का बेसिक सा मीनिंग क्या होता है कि पर्टिकुलरली पैथोजन जब किसी होस्ट में इन्फेक्शन करता है तो किस तरीके से उनके जीन्स जो हैं वो फंक्शन करते हैं, कैसे होस्ट के अंदर रेजिस्टेंस डेवलप होती है और किस तरीके से पैथोजन जो है वो इन्फेक्ट करता है प्लांट को। तो अगर हम बात करें मॉलिक्यूलर लेवल पे होस्ट पैथोजन इंटरेक्शन की, तो सबसे पहले आपको इसका बेसिक समझना चाहिए। देखो, होता क्या है कि जब कोई पर्टिकुलर पैथोजन अटैक करेगा तो उसके लिए ए वाई एवीआर जीन जो है, that is avirulent gene, वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं, वो रिलीज होंगे और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जीन क्या आ, कहाँ होस्ट के अंदर भी प्रेजेंट होगा, जिसे हम बोलेंगे RGene. यही क्या कहती है, जीन फॉर जीन हाइपोथेसिस कहती है। जीन फॉर जीन हाइपोथेसिस जो है वो एच एच फ्लोर ने दी थी सबसे पहले लिनसीड में। देखो, उन्होंने क्या कहा था कि अगर किसी पर्टिकुलर पैथोजन में वायरुलेंट जीन है, डिजीज कोजिंग जीन है, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग जीन जो है वो होस्ट में भी प्रेजेंट होगा। ये कहती है जीन फॉर जीन हाइपोथेसिस, यानी कि एक जीन अगर पैथोजन के पास में है तो उसके कोरस्पॉन्डिंग होस्ट में भी जीन जो है वो प्रेजेंट होगा। अब बेसिकली तो molecular basis of host pathogen interaction है वो यही है कि पैथोजन के द्वारा पर्टिकुलरली सपोज कि एवीआर जीन्स जो हैं उनका प्रोडक्शन किया जाता है तो होस्ट में उसके अगेंस्ट क्या होगा, RGene होगा। अब एवीआर जीन का प्रोडक्ट और RGene के प्रोडक्ट जो हैं वो अगर दोनों आपस में कनेक्ट कर गए या फिर अगर एवीआर जीन जो है वो RGene के साथ में कनेक्ट हो गया, it means कि वहाँ पर डिजीज़ नहीं हो पाएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस जीन जो है वो उसको आगे जो हार्मफुल प्रोटीन्स वगैरह हैं वो बनाने नहीं देगा, ये अपने साथ इसको बाइंड कर लेगा। फिर डिजीज़ किस केस में होगी? डिजीज़ उस केस में होगी जब या तो एवीआर जीन जो है वो RGene के साथ में बाइंड ना करें, या फिर मतलब एवीआर जीन जो आ, का जो प्रोडक्ट है वो RGene को डिफेंड कर दे, उस केस में होगी डिजीज़, या फिर होस्ट में RGene प्रेजेंट ही ना हो तो एवीआर जीन को डिफेंड करने वाला कोई है नहीं, RGene तो होस्ट में प्रेजेंट नहीं है, तो फिर डिजीज़ होगी। It means कि हम एक ब्रॉड लेवल पे ये कह सकते हैं कि डिजीज़ दो ही केसेस में हो सकती है, या तो होस्ट के पास में RGene नहीं होगा, दूसरी अगर RGene होगा तो वो एवीआर जीन के प्रोडक्ट के द्वारा डिफेंड कर दिया जाएगा, उस दोनों सिचुएशंस में डिजीज़ हो सकती है। यही हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है प्लांट होस्ट पैथोजन इंटरेक्शन का। देखो, बोला क्या गया है कि at the molecular level, defense system often depend on the combination of a specific set of dominant R gene and a corresponding set of dominant avirulent gene in the pathogen. यानी कि molecular level पे डिफेंस सिस्टम इस बात से, इस बात पर डिपेंड करता है कि RGene का और एवीआर जीन के प्रोडक्ट्स को आपस में वो किस तरीके से कंबाइन हुए हैं। Expression of the AVR genes triggers plants defense response governed by the product of the R gene. R gene जो है वो एवीआर जीन के जो एक्सप्रेशन है उसको ट्रिगर कर देता है, उसको डिफेंड कर देता है, और अगर नहीं कर पाता उस केस में क्या होता है, फिर हमारी डिजीज़ होती है। नेक्स्ट है कि ये जो सारी चीज़ें हैं molecular basis of defence system in plant, ये कौन बताता है? Gene for gene resistance strategy बताती है, जिसे कि एच एच फ्लोर नाम के साइंटिस्ट के द्वारा 1955 में दी गई। फिर है कि ये मॉलिक्यूलर बेसिस जो है ये डिफाइन करता है कि एक single plant R gene for single pathogen AVR gene, इसीलिए इसको बोला गया है जीन फॉर जीन, यानी कि एक सिंगल प्लांट में अगर रेजिस्टेंस जीन, एक सिंगल आर जीन प्रेजेंट है तो पैथोजन में भी एवीआर जीन उसके कोरस्पेंडिंग जीन के फॉर्म में प्रेजेंट होगा। अगर प्लांट रेजिस्टेंस है तो पैथोजन जो है उसे हम एवायरुलेंट बोलेंगे और इस इंटरेक्शन को हम बोलेंगे इनकम्पैटिबल। मतलब क्या हुआ कि अगर होस्ट के पास में रेजिस्टेंस जीन है, मतलब वहाँ डिजीज़ नहीं हो पाएगी। डिजीज़ कहाँ पर होगी? जब पैथोजन और होस्ट के बीच में कंपैटिबल रिएक्शन होती है तब डिजीज़ होती है। यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं कि प्लांट रेजिस्टेंस है, it means कि डिजीज़ नहीं होगी, और डिजीज़ नहीं होगी इसका, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर इनकम्पैटिबल रिएक्शन है और जो पैथोजन है वो एवायरुलेंट है। और अगर यहाँ पर डिजीज़ हो जाती तो हम कहते कि पैथोजन जो है वो वायरुलेंट पैथोजन है। अब ऐसा नहीं है कि defence molecular basis of defence host pathogen interaction या डिफेंस मैकेनिज्म में केवल आर जीन्स का ही रोल होता है, क्योंकि हम अलग-अलग तरीके के जैसे फाइटो हार्मोन्स भी हम पढ़ते हैं, जिसमें हम जास्मोनिक एसिड पाथवे को रीड करते हैं जो उसके सिग्नलिंग मॉलिक्यूल की तरह वर्क करता है। इसके अलावा काफ़ी सारे जो हार्मोन्स हैं, सेल, सैलिसिलिक एसिड है, उनको भी हम रीड करते हैं। तो ये सारी भी एक लेवल तक इन्फ्लुएंस करते हैं रेजिस्टेंस कैपेसिटी को। इसके अलावा जो मल्टीपल कॉम्बिनेशंस होते हैं किसी भी पैथोजन अटैक के समय डिफेंस मैकेनिज्म के, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि वो, जैसे सपोज़ आपने गार्ड मॉडल वगैरह पढ़ा होगा या फिर हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में उनको डिस्कस करेंगे कि जब पैथोजन और <clears throat> पैथोजन की एवीआर प्रोटीन और प्लांट की आर प्रोटीन के बीच में इंटरेक्शन होता है तो हम उसको अलग-अलग तरीक़ों से समझते हैं। जैसे कि एक मॉडल आता है गार्ड मॉडल या फिर गार्ड हाइपोथेसिस। ये गार्ड हाइपोथेसिस क्या कहती है कि जो आर प्रोटीन है, जो प्लांट में आर प्रोटीन है वो प्लांट के ही होस्ट प्रोटीन के साथ में जुड़ जाती है। यानी कि इस बार देखो पैथोजन जो है ना वो कभी भी ये नहीं चाहेगा, जैसे ये पर्टिकुलर कोई प्लांट है, इसमें एक तो आर प्रोटीन प्रेजेंट है, एक उसकी खुद की होस्ट प्रोटीन प्रेजेंट है। तो जब पैथोजन आएगा तो वो हमेशा ये चाहेगा कि मैं होस्ट प्रोटीन के साथ में बाइंड करूं, वो कभी नहीं चाहेगा कि मैं आर प्रोटीन के साथ बाइंड करूं, राइट। लेकिन अगर वो आर प्रोटीन के साथ बाइंड हो जाता है तो वहाँ पर रेजिस्टेंस कैपेसिटी डेवलप हो जाती है। तो गार्ड हाइपोथेसिस ये कहता है कि आर प्रोटीन, गार्ड हाइपोथेसिस में आर प्रोटीन जो है वो पहले ही होस्ट प्रोटीन के साथ में कंबाइन हो जाती है, ठीक है, और उसके बाद में कॉम्प्लेक्स बना लेती है। तो इसी तरीके की बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी मैकेनिज्म भी होती हैं जब पैथोजन का अटैक होता है प्लांट में, तो उसमें अलग अलग तरीके के जैसे पोटेशियम आयन या फिर हाइड्रोजन आयन एक्सचेंज हो गया, ऑक्सीडेटिव बर्स्ट हो गया, हाइपर सेंसिटिविटी, ये सारे साइंस होते हैं कि प्लांट किस तरीके से अपने आप को डिफेंड कर रहा है उस पैथोजन के खिलाफ कि वो डिजीज़ ना कॉज होने दे या फिर आगे इन्फेक्शन को ना बढ़ने दे। इसी के अलावा हमने एंटी माइक्रोबियल कंपाउंड्स की भी स्टडी की थी, फाइटो एलेक्सिन जिसको बोलते हैं, जो कि होस्ट स्पेसिफिक होते हैं पर्टिकुलरली, और सत्रह जो पैथोजन रिलेटेड यानी कि पीआर प्रोटीन्स की सेवनटीन फैमिलीज़ को डिस्कस किया था, वो भी रेजिस्टेंस के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट शो करती हैं। फिर आता है कि signal perception and defence activation. देखो जो फर्स्ट प्रोसेस होती है सिग्नल ट्रांसडक्शन, जो फर्स्ट प्रोसेस होती है वो होती है कि सबसे पहले जब पैथोजन का इन्फेक्शन होता है तो एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल्स प्रोड्यूस होते हैं जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू होते होते प्लांट तक जाते हैं, जिसमें काफ़ी सारी मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती हैं। फॉस्फोराइलेशन होता है, फिर वहाँ पर डिफेंस मैकेनिज्म, अगर पैथोजन ने अपने जो भी टॉक्सिक सब्सटेंसेज हैं वो विद इन द सेल वो किए हैं तो फिर उसे हम ईटीआई जो है वो भी स्टार्ट हो जाती है प्लांट के अंदर, या फिर एक्टिवेट हो जाती है ईटीआई जो है, इफेक्टर ट्रिगर्ड इम्यूनिटी। तो बहुत सारे ऐसे चेंजेस होते हैं। फिर जो आर जीन की काफ़ी सारी फैमिलीज़ हैं वो भी रिकॉग्नाइज करती हैं पैथोजन को और पैथोजन के इफेक्ट को डिकोड करने की कोशिश करती हैं। ठीक है, तो मतलब कहने का ये है कि जो भी जीन फंक्शन कर रहा है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आर जीन्स के द्वारा पहचान लिया जाएगा। फिर यहाँ पर आता है कि आर जीन्स कौन कौन से हैं और कौन कौन से क्रॉप्स में प्रेजेंट होते हैं, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान में रखना है। देखो एच एम वन जीन हो गया, ये मेज़ में पाया जाता था, ये कंट्रोल करता है कोक्लियोबोलस कार्बोनम रेस फर्स्ट के अगेंस्ट। ठीक है, इसके अलावा आपको सी एफ नाइन याद रखना है जो कि टोबैको से, और क्लेडोस्पोरियम फ्लुएम जो है इसके लिए रेजिस्टेंस है। इसके अलावा आपको पीटीओ याद रखना है टोमेटो से, एक्स ए सेवन याद रखना है राइस से, एक्स ए सेवन के साथ में एक एक्स ए ट्वेंटी वन भी आता है, वो भी राइस का जीन है। ये इंपॉर्टेंटली बाकी अगर आप याद रखना चाहो तो रख सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट ये C F nine flex L six किस में पाया जाता है तो लिन सीड में, P T O, X A seven, ये आपको एटलीस्ट याद रखने चाहिए, याद रहने चाहिए। ठीक है, फिर आता है कि पैथोजेनेसिस रिलेटेड प्रोटीन्स की फैमिलीज़, तो आपने पढ़ा है कि सेवनटीन जो है वो पी आर प्रोटीन्स की फैमिलीज़ होती हैं, तो particularly P R one to P R seventeen जो है वो उनको नाम दिया गया है। फिर आते हैं hormonal pathways in plant defence. अभी हमने डिस्कस किया था कि जो फाइटो हार्मोन्स होते हैं जैसे कि थाइलिन और जास्मोनेट हो गए, ये भी सिनर्जिटिकली इंड्यूस करते हैं प्लांट डिफेंस को, क्योंकि हम पढ़ते हैं बहुत लॉन्ग वे में कि सैलिसिलिक एसिड और जैस्मोनिक एसिड किस तरीके से एस ए आर और I S R को इंड्यूस करते हैं, इंड्यूस सिस्टमिक रेजिस्टेंस और Systemic acquired resistance that is S को किस तरीके से इंड्यूस करते हैं पैथोजन अटैक के टाइम पे। और इसके अलावा जो डिफरेंट जीन्स हैं जो कि जिन्हें कि अपरेगुलेट किया जाता है इथाइलिन और जैस्मोनेट के द्वारा पैथोजन अटैक के टाइम पर, ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरीके से मतलब मॉलिकुलर लेवल का मतलब ये हो गया मोटे मोटे तौर पे कि आप किस तरीके से जो पैथोजन है वो RGene को आइडेंटिफाई करेगा। RGene को आइडेंटिफाई करने के बाद में किस तरीके से वहाँ पर जो भी अपरेगुलेशन होता है डिफरेंट फाइटो हार्मोन्स का, डिफरेंट जो इम्यूनिटी का सिस्टम है वो पूरा किस तरीके से चलता है, उसमें हाइपर सेंसिटिविटी रेस्पॉन्स होता है, उसमें अगर इनिशियल इन्फेक्शन हुआ है तो वहाँ पर पीटीआई होगा, और अगर <clears throat> पैथोजन ने सेल मेम्ब्रेन के अंदर अगर किसी टॉक्सिन सब्सटेंस को रिलीज़ किया है तो फिर एटीआई इफेक्टिव ट्रिगर्ड इम्यूनिटी जो है वो एक्टिवेट हो जाएगी, और उसके बाद में डिफरेंट पाथवेज के थ्रू जो है वो एसएआर और आईएसआर भी इंड्यूस्ड होंगे, पीआर प्रोटीन्स, फाइटोएलेक्सिन्स, इन सब का रोल होगा। नेक्स्ट किसी वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर लेंगे जो डिफरेंट मॉडल्स हैं जो कि इस पर्टिकुलर इंट्रैक्शन पैथोजन और एवीआर प्रोटीन और प्लांट के आर जीन्स के बीच में जो इंट्रैक्शन को शो करते हैं, वो जो डिफरेंट मॉडल्स हैं उनके बारे में, और जो आईएसआर और एसएआर का जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में।